दोस्तों, आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे रहस्यमयी बक्से के बारे में कि इसमें कौन सा रहस्य बंद है। आज भी इतिहास के कई ऐसे रहस्य जो अनसुलझे हैं और ऐसा लगता नहीं है कि आने वाले समय में भी ये रहस्य सुलझ पाएँगे।
हैं।
ऐसा ही एक रहस्य है आर्क ऑफ़ कोवेनेंट, जिसका रहस्य हज़ारों सालों से अनसुलझा ही है। कहा जाता है कि यह लकड़ी का बना और सोने से मढ़ा हुआ एक रहस्यमय और पवित्र संदूक है, जिसमें दस धर्मों के आदेशों की किताबें रखी आर्क ऑफ़ कोवेनेंट के बारे में कहा जाता है कि यह लकड़ी का बना और सोने से मढ़ा हुआ एक रहस्यमय और पवित्र संदूक है, जिसमें दस धर्मों के आदेशों की किताबें रखी मान्यता यह भी है कि संदूक में दो पत्थर रखे हुए हैं, जिन पर दस आज्ञाएँ लिखी हुई।
रखी हुई हैं। रखी हुई हैं। हुई हैं।
वहीं, कुछ लोग यह भी
कहते हैं कि संदूक में कई ऐसी वस्तुएँ रखी हुई हैं।
जो जादुई है और इनका उल्लेख बाइबल में किया गया है। कहा जाता है कि आर्क ऑफ़ कोवेनेंट पहले यरूशलेम में था, लेकिन 587 बीसी जब यहूदियों के इस पवित्र शहर पर बेबीलोनियन सेना ने हमला किया तो यह शहर पूरी तरह से तबाह हो गया। उन्होंने कई पवित्र मंदिरों को तोड़ दिया। उन्हीं में से किसी एक मंदिर में आर्क ऑफ़ कोवेनेंट रखा हुआ था, लेकिन उसका क्या हुआ, इसके बारे में आज भी किसी को कुछ नहीं पता। कुछ लोग तो ऐसा मानते हैं कि बेबीलोनियन सेना के हमले से पहले ही आर्क ऑफ़ कोवेनेंट को किसी गुप्त जगह पर छिपा दिया गया था, लेकिन वो जगह आखिर है कहाँ, इसके बारे में किसी को कोई
जानकारी नहीं है।
हालाँकि इथियोपिया के कुछ लोग ऐसा दावा करते हैं कि यह पवित्र संदूक एक्जम में Church of Our Lady Mary of Zion में सुरक्षित रखा हुआ है। उनका मानना है कि दसवीं शताब्दी में इस संदूक को इजरायल के राजा सोलोमन और रानी शेबा के बेटे मैनेलिक एक्जम लेकर आए थे। हालाँकि इस बात में कितना सच्चाई है, यह कोई नहीं जानता। हाँ, ऐसा भी माना ज़रूर जाता है कि इथियोपिया के अलावा जॉर्डन में माउंट नेबो, दक्षिण अफ्रीका, मिस्र और यूरोप के कुछ पवित्र संदूक हो सकता है।
कुछ अन्य हिस्सों में कहीं भी यह।
दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।